हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर से आप सभी के अपने चैनल Education with Gaurav में। तो काफ़ी दिन हो गए दोस्तों वीडियो बनाए हुए और उत्तराखंड लेक्चरर के एग्ज़ाम के बाद से मैंने वीडियो नहीं बनाया है क्योंकि मैं थोड़ा व्यस्त था। तो जैसे कि मैंने बोला था कि मैं आप लोगों के लिए जो है पैडागॉजी की जो वीडियोज़ हैं वो लेके आऊँगा। तो हम शुरू कर रहे हैं आज से uttrakhand Lt के लिए पैडागॉजी, ठीक है। तो जो आप सब जानते हैं syllabus आप सबको पता है। तो फ्रेंड्स uttrakhand Lt pedagogy के लिए जो है हम यहाँ पर जो जितने भी टॉपिक्स हैं उन सभी की जो है तैयारी मैं करवाऊंगा और बाकी सब्जेक्ट्स तो आप अपना पढ़ ही रहे होंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, ओके। तो चलिए हम आज का हमारा सेशन शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि इसमें किस प्रकार का syllabus है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे तो syllabus को लेके ही बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं। इवन लेक्चरर के syllabus में भी वो इतने ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि उन्होंने 150 में से 150 करके आ गए, जबकि मैंने कितनी बार पहले ही बोला था कि उसमें माइनस मार्किंग है, लेकिन उन्हें ये याद ही नहीं रहा या उन्हें पता ही नहीं था, है ना। लेकिन अब जो है जो हो गया सो हो गया। अब हम आगे की बात करेंगे। जो जो भी बच्चे जिनका जिनको लगता है कि यार उनका मुश्किल है या उनका चांस नहीं है, तो वो अब uttrakhand Lt ki tyari के लिए अच्छे से जुट जाइए, ओके। तो फ्रेंड्स आप जानते हैं कि टोटल आपका 100 मार्क्स का यहाँ पर पेपर होने वाला है uttrakhand Lt के लिए, जिसमें कि आपका जो 30 मार्क्स है उसमें आपके जो भी शिक्षण अभिरुचि है या आप कह लीजिए Teaching aptitude वो आएगा, और बाकी के 70 मार्क्स का आपका डिपेंड करेगा आपके सब्जेक्टिव नॉलेज में। तो उसमें भी डिवाइडेशन है, है ना। जैसे कि आपका डिवाइडेशन किस तरीके से कर रखा है, जैसे यहाँ पर देखिए कि जो इंटरमीडिएट स्तर है उस वहाँ से अंक फिक्स कर दिए गए हैं कि इतिहास से 7 पूछे जाएंगे, भूगोल से इतने 7 पूछे जाएंगे, फिर राजनीति शास्त्र से अर्थशास्त्र से, फिर इसी तरीके से स्नातक स्तर यानी कि आपका ग्रेजुएशन लेवल से आपका इतने इतने मार्क्स का आएगा। ये सारे विषयों का यहाँ पर डिटेलिंग दे रखी है। मैथ्स के अंदर आप देख सकते हैं कि गणित का 20 नंबर का पोर्शन और भौतिक विज्ञान का 8 नंबर का जो पोर्शन है वो आपके ट्वेल्थ से है, बाकी आपके ग्रेजुएशन से है। इसी प्रकार से विज्ञान वर्ग में भी है आपका, और फिर आपका हिंदी वर्ग में है। कुल मिला के देख आप देख सकते हैं कि ग्रेजुएशन का भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रोल है, है ना। तो पढ़ना आपको सारा ही syllabus है। तो चलिए खैर हम देखते हैं। इस प्रकार से आपने ये syllabus देख लिया होगा दोस्तों, ये अलग अलग syllabus आयोग ने दिया है। कुछ प्रीवियस ईयर की जो एक मेरिट है वो भी मैंने यहाँ पर डाल रखी है, तो देख लेते हैं। यहाँ पर ये देखिए Uttarakhand subordinate service selection commission की जो प्रोविजनल लिस्ट है for second round of document verification, उस वो थी ये लिस्ट। तो उसके हिसाब से आप देख लीजिए यहाँ पर ये एलटी हिंदी का जो है जो मेरिट लिस्ट है उसमें यहाँ पर जो जनरल कैटेगरी है उसमें 79.25 तक जो है वो आपके मेरिट है और 77 जो है वो लास्ट है। उसके बाद जो जनरल पीएच है उसमें सेवेंटी सिक्सटी नाइन है, फिर ओबीसी में यहाँ पर 74 है और एससी मेरिट लिस्ट 69। अगर हम कुछ और की अलग अलग सब्जेक्ट के हिसाब से देखें तो विज्ञान में देखिए, विज्ञान में यहाँ पर ओबीसी वुमेन मेरिट लिस्ट का है 53.25 मार्क्स और एससी वुमेन मेरिट लिस्ट 48.25 पे भी हो रखा है, है ना। तो इस तरीके से ये आगे देखिए कुछ और भी है इसमें। ये है व्यायाम के लिए, तो एलटी व्यायाम वाला जब सब्जेक्ट है उसमें देखो कितनी हाई मेरिट है आपका 77.50, 71.25, मतलब बहुत हाईएस्ट है। <clears throat> और नीचे आपके राजेंद्र बर्तवाल हैं कोई, उनका आपका 53.25 में उनका है। तो इस तरीके से ये कुछ डिवाइडेशन है। हम्म, ये वुमेन में, अच्छा ठीक, अच्छा रंजना है, सॉरी, ठीक ठीक। तो ये वुमेन का आपका लास्ट, तो वुमेन्स को इसमें सीधा सीधा फ़ायदा जो है वो मिल रहा है सीधे, है ना। अगला देखिए यहाँ पर जो एलटी कला, इसमें भी मेरिट हाई है 89.85, 90.5। जो कुल मिला के आर्ट्स के सब्जेक्ट हैं उनमें काफ़ी मेरिट हाई है। देखिए जी संगीत में 74, जो साइंस वाले सब्जेक्ट हैं उनमें नहीं होगी ज़्यादा हाई। जैसे ये संस्कृत है तो इसमें भी 85, 82, 80, 82.50, 79, 57, लेकिन यहाँ पर एससी वुमेन मेरिट में 41.25 पे भी सिलेक्शन हो रखा है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि syllabus जो है वो के अंदर मेरिट का ये है कि जनरल का लगभग ये मैथ्स का है, तो मैथ्स का 54 पे है ये जनरल मेरिट लिस्ट 54.50। उसके बाद हम ओबीसी में जाएंगे तो 47.50, एससी में आए हैं तो 37 पे भी सिलेक्शन है। तो इस तरीके से दोस्तों कुल मिला के जो साइंस की सब्जेक्ट्स हैं उसमें उतनी ज़्यादा मेरिट नहीं, नहीं है, लेकिन जो आर्ट्स के सब्जेक्ट हैं उनमें बहुत हाई जाएगी। तो उस हिसाब से आप अपनी तैयारी को अच्छे से करें, है ना। थर्टी मार्क्स में से at least twenty two twenty two marks आपने वहाँ पर अगर गेन कर लिए और सब्जेक्ट में चालीस भी कर लिए तो सिलेक्शन के चांस है साइंस के अंदर आसानी से। हालांकि आर्ट्स में थोड़ा आपको ज़्यादा ही लाने पड़ेंगे, ठीक है। और अगर आप कैटेगरी में हैं तब तो आपको और ही कम लाने हैं, है ना। तो आसान है। यहाँ पर ये कौन सा सब्जेक्ट है, अंग्रेजी। तो अंग्रेजी में देखिए यहाँ पर जनरल मेरिट लिस्ट है seventy point seventy four point seven five और S C women merit list है सिक्सटी पॉइंट टू फाइव, है ना। तो चलिए कोई बात नहीं, हमने ये बहुत सारी चीज़ें देख ली। तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपनी तैयारी को करना है। खैर जो भी है, हम लोग अपना पेडागोजी को आज शुरू करने वाले हैं, तो पेडागोजी शुरू कर लेते हैं। और पैडागोजी के लिए जो है सबसे पहला ही जो टॉपिक हमारे पास है वो हम देखेंगे सबसे पहले। तो हमारे पास जो पहला टॉपिक था वो था शिक्षकों में छात्रों के प्रति अभिवृत्ति, यानी कि attitude of teachers towards students. तो ये आपके पास पहला ही टॉपिक है। दोस्तों इसके पूरे के पूरे जो टॉपिक्स हैं वो एक एक पर्टिकुलर आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे। जो भी बुक्स मार्केट में हैं उन सब में आपका एक आध टॉपिक है, कभी किसी में है, और ज़्यादातर वो सीटेट वाली जो बुक्स हैं वो अवेलेबल है, तो उनमें इस तरीके से नहीं होगा। मैंने इसको इधर उधर से ढूंढ के बनाया है। ओके, तो अगर आप लोगों को नोट्स वगैरह चाहिए होंगे तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हम आज का हमारा टॉपिक क्या है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर ये शिक्षकों में छात्रों के प्रति अभिवृत्ति में आती क्या क्या चीज़ें हैं। तो इसमें यह है कि एक टीचर का एक जो टीचर है उसका स्टूडेंट्स के प्रति किस प्रकार का एटीट्यूड होना चाहिए। उसमें इस टीचर के जो है वो सबसे पहले तो शिक्षण के बारे में कि शिक्षण क्या होता है और उसका उसके क्या क्या उद्देश्य होते हैं, और एक टीचर को किस प्रकार का होना चाहिए, उसका किस प्रकार का व्यक्तित्व होना चाहिए, किस किस प्रकार की शिक्षण जो विधियां हैं, कलाएं हैं, ये सब चीज़ें उसको आनी चाहिए। तो ये सारी की सारी चीज़ें इसी के अंदर आती हैं। ओके, तो हम चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात हो रही है, शिक्षण एक ऐसी सामाजिक प्रक्रिया है जिस पर राजनीतिक व्यवस्था, संस्कृति, दर्शन, सामाजिक मूल्य आदि का स्पष्ट प्रभाव होता है। तो ये बात आप सब जानते हैं। शिक्षा की प्रक्रिया में तीन तत्व होते हैं। तो ये एग्ज़ाम जो लेक्चरर एग्ज़ाम हुआ है आपका हाल ही में, उसके अंदर भी ये क्वेश्चन एक आ रखा है शिक्षा की प्रक्रिया के बारे में। तो उसमें मैंने कितनी बार आपको बताया था कि शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है जिसमें कि जो छात्र और अध्यापक होते हैं उनके बीच में इंटरेक्शन होता है किसके माध्यम से, पाठ्यवस्तु या करिकुलम के माध्यम से। ये मैंने आपको बताया था। उसके बावजूद भी बहुत सारे बच्चे गलत ही करके आए हैं, है ना। तो इस प्रकार से जब ध्यान से ना देखो तो इसलिए ये चीज़ें होती हैं। खैर, हमने बात की यहाँ पर कि शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है जिसमें कि आपके छात्र और एक कोने पर छात्र, अध्यापक और तीसरे कोने पर आपका करिकुलम उनको जोड़ता है। और ये किसने कहा था, जॉन डीवी ने। ओके, तो ये कुछ बातें हैं। उसके बाद इसमें नेक्स्ट है, शिक्षण जो है वो तीन प्रकार का हो सकता है। तो तीन प्रकार से क्या क्या टाइप से जो टीचिंग या शिक्षण हो सकता है, प्रभुत्ववादी, लोकतांत्रिक और मुक्त्यात्मक यानी कि स्वतंत्र। तो इसमें क्या क्या होगा, सबसे पहले बात करेंगे प्रभुत्ववादी जो शिक्षण है उसमें अध्यापक का कठोर अनुशासन के साथ कक्षा में पढ़ाता है, यानी कि जो टीचर होगा वो एक बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट अनुशासन रूल के हिसाब से और बच्चों में जो है वो ज्ञान को बच्चों के दिमाग में ठूसने का प्रयास करता है, यानी कि उनको देने का ज़बरदस्ती या किसी भी तरीके से उनको बस ज्ञान देने का प्रयास करता है। ये ये एक टीचर सेंटर प्रोसेस इसको कहा जाता है, यानी कि इसमें इंटरेक्शन नाम की चीज़ नहीं होती है, बस वन वे इंटरेक्शन होता है। तो इस प्रकार की जो टीचिंग है उसको प्रभुत्ववादी शिक्षण कहा जाता है, जिसमें जो कि पहले होती थी। ओके, फिर अभी की बात करें अगर हम, तो लोकतांत्रिक और मुक्त्यात्मक दोनों ही प्रकार के जो शिक्षण है उसमें अध्यापक तथा छात्र यानी टीचर और स्टूडेंट दोनों ही अपने आप में क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं, यानी सक्रिय होते हैं। दोनों पक्ष जो है वो सक्रिय होते हैं, दोनों के बीच में एक इंटरेक्शन होता है, उनके बीच में अंतःक्रिया होती है तथा दोनों ही एक दूसरे की दूसरे के व्यवहार को प्रभावित करते हैं। यानी कि टीचर भी स्टूडेंट के व्यवहार को प्रभावित करता है और अध्यापक भी जो है वो स्टूडेंट्स के व्यवहार से प्रभावित होता है, दोनों ही एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। और जो स्वतंत्र व्यवस्था होती है उसमें अध्यापक के बजाय जो छात्र होता है उसको ज़्यादा स्वतंत्रता होती है, यानी कि वो ज़्यादा फ्री होता है। और कब क्या मतलब वो बताता है, वो खुद बताता है अध्यापक को कि कब क्या पढ़ाना है, क्या नहीं पढ़ाना है, किस प्रकार से पढ़ाना है, यानी कि इसमें ज़्यादा फ्रीडम दी जाती है स्टूडेंट्स को। तो खैर ये जो नई एजुकेशन है उसमें मेनली चीज़ें आती हैं कि किस प्रकार की होनी चाहिए, तो वो है आपका डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ के ऊपर, यानी कि लोकतांत्रिक माहौल कक्षा के अंदर होना चाहिए, ये बात याद रख लेना, बस इतना काफ़ी है। उसके बाद अगर हम आगे बात करें, यदि कक्षा में अध्यापक अध्यापक केवल व्याख्यान दे रहा है और इस और छात्र ध्यान से सुन रहे हों तो इसे शिक्षण नहीं बल्कि अनुदेशन कहा जाता है। तो शिक्षण और अनुदेशन में बेसिकली क्या अंतर होता है? अनुदेशन का मतलब होता है दोस्तों इंस्ट्रक इंस्ट्रक्शन। तो ये अगर क्लास के अंदर टीचिंग केवल और केवल लेक्चर पर आधारित है, जिसमें कि टीचर आके सीधे सीधे लेक्चर देता है, तो उसमें इंटरेक्शन बहुत कम है, जीरो इंटरेक्शन है, तो उसको हम टीचिंग नहीं बल्कि इंस्ट्रक्शन कहेंगे, अनुदेशन देना कहेंगे। ओके, आगे आगे अगर बात करें शिक्षण की प्रकृति एवं विशेषताओं की, तो क्या-क्या इसकी इसका नेचर होता है, क्या इसकी विशेषताएं होती हैं, उसको देख लेते हैं। अध्यापक तथा छात्र इन दोनों के बीच में ये अंतःक्रिया है, तो ये अभी हमने ऑलरेडी बात कर ली है कि जो टीचिंग होती है वो स्टूडेंट और टीचर के बीच में एक अंतःक्रिया इंटरेक्शन होता है। दूसरा, शिक्षण एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया होती है, है ना, यानी कि शिक्षण का कुछ उद्देश्य होता है और वो उद्देश्य क्या होता है, अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन, यानी कि एक्सपेक्टेड बिहेवियर चेंज। जो बच-, जो परिवर्तन बच्चे के अंदर हम एक्सपेक्ट करते हैं वो अगर हम करने में कामयाब हो पाते हैं तो इसका मतलब टीचिंग के का उद्देश्य यानी कि उसका ऑब्जेक्ट पूरा हुआ, इसीलिए इसको एक ऑब्जेक्ट वाली प्रक्रिया मानी जाती है, यानी कि एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया इसको कहा जाता है, क्योंकि अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन ही इसका उद्देश्य है। और अगर वो नहीं हुआ तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, वापस जो है अपनी टीचिंग मेथड्स को रिवाइज करके दोबारा टीचिंग करनी पड़ती है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है विकास अंदर से बाहर तक, यानी कि ये जो आपके टीचिंग होती है उसके माध्यम से बच्चे का अंदर से लेकर बाहर तक का जो विकास है ये पूरा का पूरा किया जाता है। फिर उसके बाद है नेक्स्ट, कौशल रूपी कला को तकनीकों एवं रणनीतियों द्वारा वैज्ञानिक रूप देना, यानी कि एक टीचिंग जो है उसके माध्यम से हम क्या करते हैं, जो हमारी स्किल्स होती हैं, ये कला है हमारी, तो उस कला को अलग-अलग टेक्निक्स के माध्यम से, अलग-अलग विधियों के माध्यम से, अलग-अलग स्ट्रेटजीज यानी रणनीतियों के माध्यम से हम वैज्ञानिक रूप में बच्चों के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। ओके, नेक्स्ट है आपके पास संप्रेषण की क्रिया है। संप्रेषण यानी कि कम्युनिकेशन, यानी कि टीचिंग अपने आप में एक संप्रेषण की भी क्रिया है और संप्रेषण टीचिंग के इफेक्टिव होने के लिए एक संप्रेषण, प्रभावी संप्रेषण, इफेक्टिव जो कम्युनिकेशन है उसका होना बहुत ज़रूरी है। अगर जब तक वो ना हो तब तक हम ये अपना जो है टीचिंग जो है उसको इफेक्टिव नहीं बना सकते हैं, जब तक हमारे पास इफेक्टिव कम्युनिकेशन ना हो। और ये दोनों प्रकार से हो सकता है, शाब्दिक यानी कि वर्बल एंड अशाब्दिक यानी कि नॉन वर्बल। तो वर्बल और नॉन वर्बल दोनों प्रकार से हो सकता है। जबकि हम बोल के अगर हम करते हैं तो वो आपका कम्युनिकेशन वर्बल हो गया, और जब हम इशारों से या किसी भी प्रकार से अन्य माध्यम से सांकेतिक रूप से जो है करेंगे कम्युनिकेशन तो वो आपका अशाब्दिक हो गया। तो अशाब्दिक कम्युनिकेशन करना भी टीचर की एक टेक्निक होती है जिसमें कि वो अपने हाव भाव एक्सप्रेशन आंखों से या अन्य एक्सप्रेशन से ही जो है वो अपना संदेश बच्चों को दे देता है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है, ये हमने बात की कि द्विपक्षीय प्रक्रिया है, तो द्विपक्षीय प्रक्रिया तो है ही, क्योंकि इसमें दोनों पक्ष जो हैं वो सक्रिय होने चाहिए। अगर एक भी पक्ष जो है वो एक ही पक्ष सक्रिय है और दूसरा निष्क्रिय है तो उस हिसाब उस ऐसी स्थिति में जो है टीचिंग, टीचिंग क्या होगी, पैसिव लर्निंग हो जाएगी। जबकि उसे टीचिंग एक एक्टिव लर्निंग प्रक्रिया है तो उसे एक्टिव रहना चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास उपचार तथा निदान की प्रक्रिया। तो टीचिंग एक उपचार और निदान की प्रक्रिया है, ये हम सब जानते हैं, क्योंकि टीचिंग के अंदर हम क्या करते हैं, विद्यार्थी की जो कमियां होती है उसके अंदर जो शॉर्ट कमिंग्स होती हैं, जो भी उसके अंदर उसे चीज़ें समझ में नहीं आ रही, पहले तो उस चीज़ का पता करते हैं, तो उसी को हम क्या कहते हैं, निदान करना, डायग्नोस करना। और उसके बाद जब हम उस चीज़ को पता कर लेते हैं, then we cure it. तो क्योर करने के लिए हम क्या करते हैं, उसका उपचार करते हैं, उसको रेमेडियल टीचिंग के माध्यम से किस प्रकार से वो सीख सकता है उसको सिखाते हैं। तो ये हमारे उपचार और निदान की भी एक प्रक्रिया है। उसके बाद नेक्स्ट, पुनर्बलन व शिक्षण विधियों का प्रयोग करके शिक्षा में सुधार किया जा सकता है। और शिक्षा जो है वो एक सुधार करने वाली प्रक्रिया है, यानी कि उसमें सुधार किया जा सकता है, लगातार टीचिंग के अंदर सुधार हो सकता है। किस प्रकार से, अगर हम लगातार बच्चे को किस अलग-अलग जो शिक्षण विधियां हैं, अलग-अलग टीचिंग मेथड्स हैं, उनका प्रयोग करें और बीच-बीच में जो है वो उसको पुनर्बलन यानी कि आपका रीइंफोर्समेंट देते रहें। और रीइंफोर्समेंट भी जो है, जो आपका जो पार्शियल रीइंफोर्समेंट होता है वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है, बजाय कि आप लगातार रीइंफोर्समेंट देते रहें। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास यह एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, यानी कि लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, पूरी की पूरी जीवन आपका चलता रहता है। जो हम व्यक्ति होता है वो प्रत्येक कदम पर हर जगह वो कुछ ना कुछ सीखता है। नेक्स्ट है आपके पास शिक्षा ज्ञान के सामान्यीकरण की प्रक्रिया है, यानी कि जो सीखा हुआ नॉलेज है उस नॉलेज को किस प्रकार से आम जीवन में प्रयोग करना है या उसको आम तौर पर किस प्रकार से प्रयोग करना है, उसका क्या इस्तेमाल है, उसी को हम क्या कहते हैं, जनरलाइजेशन या सामान्यीकरण, यानी सामान्य तौर पर उसका उपयोग करना है। हमने कोई फॉर्मूला पढ़ लिया, अब हमने उसके बेसिस पर कई प्रकार के क्वेश्चंस कर लिए, दैट इज कॉल्ड जनरलाइजेशन. और इसी को हम शिक्षा भी कहते हैं कि जो हमने पढ़ा है उसका किस प्रकार से हम सामान्य रूप से उपयोग कर पाएँ, यही आपका Education है, टीचिंग है, सॉरी। नेक्स्ट, शिक्षण तथा अधिगम में क्या अंतर होता है? तो फ्रेंड्स दो चीज़ें आप बहुत ज़्यादा सुनते हैं, वो है आपका टीचिंग एंड लर्निंग, यानी कि शिक्षण और अधिगम। तो शिक्षण और अधिगम में बेसिकली अंतर क्या-क्या होता है देख लेते हैं। अधिगम जो है वो शिक्षण प्रक्रिया का प्रतिफल है, यानी कि जो अधिगम होता है वो तब होता है जब शिक्षण की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाती है। इसका मतलब वो उस वो परिणाम है और जो शिक्षण है वो प्रोसेस है। टीचिंग एक अपने आप में प्रोसेस है, जबकि जो लर्निंग है वो उसका परिणाम है, उसका रिजल्ट है, उसका आउटकम है। नेक्स्ट, शिक्षण तथा अनुदेशन, यानी कि टीचिंग और जो आपका अनुदेशन जिसको हम कहते हैं इंस्ट्रक्शन, इन दोनों का कार्य अधिगम को प्रभावित करना है। यानी कि जो टीचिंग लर्न क्या कहते हैं लर्निंग है उसको किस प्रकार से ये दोनों चीज़ें प्रभावित करती हैं। शिक्षण में अधिगम निहित होता है, यानी कि जब भी हम टीचिंग करते हैं तो उसमें ऑब्वियस सी बात है लर्निंग ऑलरेडी उसके अंदर इंक्लूड है, लर्निंग तो होगा ही होगा, किंतु अधिगम के लिए शिक्षण का या अनुदेशन का होना आवश्यक नहीं है। यानी कि यह जरूरी नहीं है कि जो अधिगम है यानी लर्निंग है वो तभी हो पाए जबकि टीचिंग हो या इंस्ट्रक्शन दिए जाएं। बच्चा जो है वो सेल्फ मोटिवेशन के द्वारा, सेल्फ स्टडी के द्वारा भी पढ़ सकता है और उससे जो है अधिगम हो सकता है, लर्निंग हो सकती है। लेकिन जो टीचिंग है उसके दौरान जो है वो अधिगम उसके अंदर ऑलरेडी होता है, उसके अंदर निहित होता है। तो ये कुछ बातें हैं। नेक्स्ट, अधिगम का अर्थ है क्रिया तथा अनुभव, यानी कि जो क्रियाएं करते हैं और जो अनुभव जो है ज्ञान ज्ञान दिए जाते हैं, और शिक्षण भी जो है वो क्रियाओं तथा अनुभवों के लिए एक आधार को प्रदान करता है, उसके लिए बेस प्रदान करता है। तो ये था। अगला देखते हैं हमारे पास क्या है, <clears throat> शिक्षा तथा शिक्षण में अंतर, यानी कि Education एंड टीचिंग में क्या अंतर है वो देख लेते हैं। शिक्षा एक सामाजिकरण, सामाजिक प्रक्रिया है, यानी कि सोशल प्रोसेस है, जबकि शिक्षण एक विधि है जो इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाती है। यानी इस सोशलाइजेशन के प्रोसेस को बढ़ाने के लिए जो प्रक्रिया है वो आपका शिक्षण है और शिक्षा एक सोशलाइजेशन की प्रोसेस है।
नेक्स्ट, शिक्षा एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, हमेशा अपनी पूरी ज़िंदगी ये चलती रहती है, कभी समाप्त नहीं होती है, जबकि शिक्षण कक्षा के नियंत्रित वातावरण में होता है, है ना। उसके लिए एक, एक कंट्रोल एनवायरनमेंट होता है। हालांकि आप ऑनलाइन भी हो रही है, लेकिन उसके वहाँ पर भी एक कंट्रोल जो है वातावरण होता है जिसके माध्यम से टीचिंग होती है। नेक्स्ट है हमारे पास, शिक्षा की प्रक्रिया अनजाने में भी जारी रह सकती है। शिक्षण औपचारिक रूप से सोच, जबकि जो शिक्षण होता है वो औपचारिक रूप से सोच समझ कर दी जाने वाली प्रक्रिया है, है ना। तो जो टीच भाई शिक्षा है यानी Education है, वो हमें कहीं पर भी किसी भी प्रकार से चूँकि मिल सकती है, तो कभी-कभी हमें वो, एक मिनट, वो हमें अनजाने में भी मिल सकती है। अनजाने में किस प्रकार से मिलेगी? अनजाने में कैसे मिल सकती है हमें? तो अनजाने में हमें ऐसे मिल सकती है जैसे हम फॉर एग्जांपल अगर हम कभी सड़क पे जा रहे हैं और हमने देखा कि हमारे सामने ही किसी ने किसी दूसरे को गाड़ी से ठोक दिया और उनके बीच में लड़ाई हो गई, फिर दूसरे ने, एक ने दूसरे को मारा, दूसरे ने इसको मारा, दोनों में से किसी का नुकसान हो गया, किसी का सर फूटा, किसी का पैर टूटा। तो इस प्रकार से हमने ये घटना देख ली और हमें इससे देखने से ही हमें ज्ञान हो गया कि भाई इस तरीके से जब कहीं पर विवाद हो तो उसे बढ़ाना नहीं चाहिए, बल्कि चुपचाप उसको शांत करके निकल लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये घटना जो है वो बताती है कि हमें यहाँ पर हमने कुछ अपनी मर्जी से नहीं सीखा, बल्कि अनजाने में ही हमने वहाँ पर शिक्षा ग्रहण कर ली। ओके, जबकि जो शिक्षण होता है वो औपचारिक होता है, उसको सोच समझ के करना होता है और इसी किसी उद्देश्य के तहत ये प्रक्रिया होती है, इसका कोई ना कुछ ऑब्जेक्टिव होता है। तो ये कुछ बातें हैं। अगला देखिए, नेक्स्ट देखते हैं क्या है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास, एक सफल एवं प्रभावी शिक्षक के क्या गुण होते हैं। तो जहाँ पर हम बात करते हैं कि जो एटीट्यूड है वो टीचर का किस प्रकार से जो है बच्चे के प्रति होना चाहिए, उसमें उसके गुण भी आ जाते हैं कि किस प्रकार से उसके गुण होते हैं और वही उसको सफल बनाते हैं। तो हम बात करें अगर, तो एक सफल जो अध्यापक होता है दोस्तों, उसके गुणों को हम तीन भागों के अंदर बांट सकते हैं और वो किस प्रकार से हम देखते हैं, वो उसकी व्यावसायिक दक्षता के हिसाब से देखेंगे, प्रोफेशनल स्किल्स के हिसाब से, उसके बाद व्यक्तित्व संबंधी उसके गुण यानी उसकी पर्सनालिटी संबंधी जो उसकी क्वालिटीज़ हैं, और तीसरे उसके अंदर जो ह्यूमैनिटीज़ के गुण होने चाहिए यानी मानवीयता के गुण होने चाहिए। तो ये तीन पैरामीटर्स होते हैं, इनके बेसिस पर हम किसी भी टीचर का आकलन करेंगे और उसको सफल या असफल कहेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें प्रोफेशनल स्किल्स की, तो उसमें हमें पहली बात जो होनी चाहिए वो है आपका उद्देश्यों का ज्ञान, नॉलेज ऑफ ऑब्जेक्टिव्स। जो टीचर होता है उसको हमेशा अपने ऑब्जेक्टिव का नॉलेज होना ही होना चाहिए कि वो किस चीज, उसके पढ़ाने का ऑब्जेक्टिव क्या है, उद्देश्य क्या है, और उसके लिए जो है वो बच्चे का उसके बच्चे का जो साइकोलॉजिकल लेवल है उसकी जानकारी होनी चाहिए उसको, है ना, तभी वो ज्ञान को अच्छे तरीके से दे सकता है। और बालक के व्यवहार के जो तीनों पक्ष होते हैं, कौन-कौन से तीनों पक्ष होते हैं? ज्ञानात्मक पक्ष होता है, भावात्मक पक्ष होता है और मनोयोगात्मक पक्ष होता है। इन तीनों पक्षों का, तीनों एस्पेक्ट्स का जो है वो नॉलेज टीचर को होना चाहिए। साथ के साथ जो राष्ट्रीय मूल्य होते हैं, नेशनल वैल्यूज होते हैं, उसको भी उनको जानकारी होनी चाहिए, तभी जो है वो उसके अकॉर्डिंग उद्देश्य, मतलब वो एक अच्छा टीचर तभी कहलाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे राष्ट्र के मूल्य अगर धर्मनिरपेक्षता वाले हैं, समतावादी समाज के हैं, तो उसी प्रकार की वैल्यू जो है वो टीचर को जब पता है तभी जाके वो बच्चों को उस प्रकार से सिखाएगा, अन्यथा वो हो सकता है वो पूर्वाग्रहों से ग्रसित हो और अन अपने हिसाब से जो है वो पढ़ाए। तो इस, इस स्थिति में क्या होगा, उसको हम एक अच्छा टीचर नहीं मान सकते। अब अगर पूछा जाए कि ये जो है ये तीनों प्रकार के एस्पेक्ट्स हैं उनके बारे में किसने बात की, तो इसमें जो ज्ञानात्मक पक्ष है उसमें के बारे में बात की है बी एस ब्लूम ने। इनके बारे में आपने सुना ही होगा, जो ब्लूम टैक्सोनॉमी, ब्लूम टैक्सोनॉमी के बारे में आपने सुना होगा दोस्तों, तो वो बी एस ब्लूम ने दी थी, जिसमें कि क्या-क्या लेवल होते हैं, आपका ज्ञान होता है, फिर बोध होता है, फिर प्रयोग होता है, फिर विश्लेषण होता है, फिर संश्लेषण होता है और लास्ट में मूल्यांकन होता है। तो ये कुछ अलग-अलग स्टेप्स होते हैं ब्लूम टैक्सोनॉमी के अंदर। तो ये आपका ज्ञानात्मक पक्ष के अंदर आता है। दूसरा आता है आपका भावात्मक पक्ष, जिस, जिसको दिया है कैथ्रॉल ने, और फिर है मनोयोगात्मक पक्ष जो दिया है सिम्पसन। तो ये तीनों जो एस्पेक्ट्स हैं वो किसी भी टीचर के लिए जानना जरूरी है, ताकि वो बच्चे की जो मनोभाव हैं उनको जानकर उसी के अकॉर्डिंग टीचिंग करे और साथ के साथ बच्चों की समस्याओं को ज़्यादा अच्छे तरीके से सुलझाने में सक्षम हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास अगला जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है विषय पर अधिकार, कमांड ओवर सब्जेक्ट्स। तो ये तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी टीचर के लिए कि वो अपने सब्जेक्ट के ऊपर अच्छी खासी कमांड रखता हो, ताकि जो है वो क्लास के अंदर पूर्ण तैयारी से जाए और उसके अंदर एक अलग कॉन्फिडेंस हो। क्योंकि बच्चा जो है वो टीचर की इज्जत तभी करता है जबकि उसे लगता है कि टीचर के अंदर कुछ ज्ञान है या वाकई में जो है वो उतना अच्छा जो है वो कोई मतलब इफेक्टिव जो है तरीके से पढ़ा पाता है, तो उससे बच्चे भी जो है टीचर की रिस्पेक्ट बहुत अच्छी करते हैं। तो इसीलिए विषय पर अधिकार सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टीचर के लिए, इसीलिए इसको दूसरे नंबर पर रखा गया है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि बच्चे के अंदर जो पहले एक धारणा बन जाती है वो धारणा हमेशा के लिए बन जाती है। शुरुआत के अंदर ही अगर आप अगर क्लास के अंदर एंटर आते हैं और नया बच्चे आते हैं सपोज एलेवेंथ क्लास के अंदर, और उन्होंने आपकी एक दो क्लास के अंदर ही पता चल जाता है कि किस प्रकार से टीचिंग टीचर है, उसका नॉलेज किस प्रकार का है। और अगर वहीं पर अगर आपका इंप्रेशन ख़राब हो गया तो वो पूरे साल आप चाहे कितनी भी मेहनत कीजिए वो वहीं का वहीं इंप्रेशन बना रहेगा। तो इसीलिए जो है वो कमांड ओवर सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास है छात्रों का ज्ञान, नॉलेज ऑफ प्यूपिल्स। तो इसमें क्या आएगा, छात्रों की बुद्धि, उनकी, उनके व्यक्तित्व, उनकी पर्सनालिटी, उनके इंटरेस्ट, उनकी अभिवृत्ति यानी कि एटीट्यूड्स, इन सभी की जो है जानकारी अध्यापक को होनी चाहिए। क्योंकि मनोवैज्ञानिक शिक्षा जो है वो क्या कहती है कि बच्चों का मनोविज्ञान है उसको जानना है, जिसके अंदर बच्चों के व्यवहार को जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और उसमें आपका और क्या चीज़ें आती हैं, इंडिविजुअल डिफरेंसेस, कि प्रत्येक बच्चा अपने आप में अलग होता है, तो इसीलिए उस सब का भी ध्यान रखते हुए टीचिंग करनी है। नेक्स्ट है आपके पास शिक्षण विधियाँ एवं रणनीतियों का ज्ञान। तो knowledge of teaching strategy and techniques, ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब तक जो है आपके पास टीचिंग स्ट्रेटजी नहीं है, टीचिंग की उचित रणनीतियाँ नहीं है, तब तक आप बच्चे को बता ही नहीं सकते हैं कि कहाँ पर क्यों, क्योंकि उचित जो रणनीति होती है वही जो है वो आपको जब आती है तो वो आपको बताती है कि कौन सा जो टॉपिक्स है वो आपको किस के माध्यम से, किस विधि के माध्यम से पढ़ाना है, यानी कि उसको आप, आपको व्याख्या करके पढ़ानी है उसकी, या ये कोई टॉपिक इस प्रकार का है जो कि प्रयोगात्मक तरीके से ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ाया जा सकता है, या हो सकता है कोई इस प्रकार का टॉपिक है जिसको प्रोजेक्टर के माध्यम से ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ाया जा सकता है, या हो सकता है कोई, कोई ऐसा हो जिसको प्रश्नोत्तर के माध्यम से पढ़ाया जा सकता है। अलग-अलग प्रकार से जो है वो हो सकता है। तो वो सारा नॉलेज टीचर को होना चाहिए और उसके हिसाब से वो अपनी स्ट्रेटजीज बनाए। नेक्स्ट है आपके पास समसामयिक घटनाओं का ज्ञान। तो friends, current affair, knowledge of current affair जो है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। करंट इवेंट्स के विषय को जो इंटरेस्टिंग बनाने के लिए वह आंतरिक अभिप्रेरणा जो है उसमें सहायक होता है आपका करंट अफेयर। होता क्या है कि टीचिंग में एक बार जॉब में जाने के बाद जो है जो है टीचर उस अपने नॉलेज को अपडेट करना छोड़ देते हैं, वो अपने करंट से हट जाते हैं। इस वजह से जब भी उनकी जो टीचिंग होती है वो अफेक्टिव नहीं होती। इसलिए नहीं होती है क्योंकि वो जो घटनाएँ होती हैं वो पुरानी घटनाएं, जो सब्जेक्ट का उनका नॉलेज है वो तो पका पकाए नॉलेज है और वो हर साल उसी को घिसते रहते हैं, लेकिन उसमें कुछ वैल्यू एडिशन नहीं करते हैं। अब वैल्यू एडिशन कहाँ से होगा, जब नॉलेज ही नहीं लेंगे तो वैल्यू एडिशन अपने आप नहीं होगा। जब आप अपडेट रहेंगे तब जाके आप उसमें क्या करेंगे, वैल्यू एडिशन कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल, अगर मैं सब, अ, किसी टॉपिक को पढ़ा रहा हूँ, मैं सपोज पढ़ा रहा हूँ ऑपरेटिंग सिस्टम, मुझे सब कुछ पता है ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में और मैंने उसका थियोरेटिकल पूरा बता दिया, लेकिन अगर मुझे करंट का ही नहीं पता है, मुझे अगर मैंने करंट का सपोज एक एग्जांपल दे दिया कि आज के समय में जो मोबाइल है, ये मेरे पास मोबाइल है, ये एंड्रॉयड है और इसके अंदर एंड्रॉयड 11.0 जो है ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो इससे क्या होगा, आपने करंट इवेंट के साथ उसको जोड़ दिया, जिसके कारण से बच्चा अब इंटरेस्टेड हो जाएगा कि वाकई ये कोई नई चीज़ है क्योंकि अभी इसमें ये डेवलपमेंट हुई है। तो उससे आपका एक तो बच्चों के अंदर इंटरनल मोटिवेशन है वो इंक्रीज होगा और सब्जेक्ट आपका ऑटोमेटिकली स्ट्रांग हो जाएगा, है ना।
तो ये चीज़ें होती हैं। और जो इतिहास और जो ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट होते हैं उसको पढ़ाने के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपका करंट इवेंट से जुड़ना, क्योंकि जब भी आप इतिहास, भूगोल, राजनीति ये सब चीज़ें पढ़ाते हैं तो उसमें करंट की जो इवेंट्स होते हैं उनके साथ जोड़ के ज़रूर उसको पढ़ाना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास संप्रेषण की क्षमता यानी कि कम्युनिकेशन एबिलिटी। इसमें क्या होता है कि बच्चा जो है वो क्लास के अंदर सबसे ज़्यादा उसको ये प्रॉब्लम होती है कि किस प्रकार से टीचर आपके साथ कम्युनिकेट कर पाता है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको बहुत अच्छा नॉलेज होता है लेकिन वो अच्छा कम्युनिकेट नहीं करते हैं, इस वजह से वो अच्छा डिलीवर नहीं करते हैं, और अच्छा डिलीवर नहीं करेंगे तो अच्छी टीचिंग नहीं होगी। तो फ्रेंड्स उसके लिए आपको भाषाओं का भी अच्छा ज्ञान होना चाहिए, एटलीस्ट तीन भाषाएं आनी चाहिए, जिसमें कि एक आपकी मातृभाषा यानी कि हिंदी होगी, दूसरी अंग्रेजी आपको आनी चाहिए, और तीसरी कोई भी क्षेत्रीय भाषा जिस क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं, जिस क्षेत्र में आप पढ़ा रहे हैं, वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वहाँ की लोकल लैंग्वेज भी आपको समझने में आनी चाहिए, लिखने में आनी चाहिए, ताकि आप क्या करें, अच्छे से इंटरेक्शन कर पाएँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल गढ़वाली है, कुमाऊनी है, इस प्रकार की जो लैंग्वेज है जहाँ पर हम काम कर रहे हैं वहाँ की हमें आनी चाहिए, ताकि वहाँ के समाज समुदाय के साथ हम संबंध बना के रखें, और वो भी एक टीचर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट है आपके पास प्रभावी अनुदेशन क्षमता, इफेक्टिव इंस्ट्रक्शन एबिलिटी। तो ये हमने अभी अभी बात की कि जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जो कि आपके शिक्षण में 50% की भूमिका निभाते हैं। किस प्रकार से आप बच्चों को इंस्ट्रक्ट करते हैं, किस प्रकार से उनको मोटिवेट करते हैं, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखता है। उसके बाद नेक्स्ट है अनुसंधान एवं प्रयोग का कौशल, रिसर्च एंड एक्सपेरिमेंट एबिलिटी। तो इसमें क्या होता है कि शिक्षण के साथ साथ नए प्रयोग करना भी आवश्यक है, और सेल्फ मोटिवेट होके जो है अगर हम नए नए जो इनोवेशन या प्रयोग जो है टीचिंग के अंदर करते हैं तो उससे बच्चे भी मोटिवेट होते हैं और उनके अंदर भी वो एक साइंटिफिक टेम्परामेंट डेवलप होता है। ओके, और अगर हम केवल प्रिंसिपल के डर से काम करते हैं या हम किसी को दिखाने के लिए करते हैं तो उससे कभी भी हमारा इंटरनल मोटिवेशन नहीं बढ़ता है। तो इसीलिए हमें क्या करना है, जो टीचिंग होती है उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च को प्रमोट करना है, और साथ के साथ जो है हम किस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें प्रयोग के माध्यम से किस प्रकार से समझाएं, अवधारणाओं को हम कैसे प्रयोग के माध्यम से समझाएं, है ना, प्रयोग के माध्यम से। और प्रयोग ऐसा नहीं कि केवल साइंस के अंदर होता है, किसी के अंदर भी हो सकता है, आर्ट्स के अंदर हो सकता है, आर्ट्स के अंदर भी प्रयोग हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल आपको अगर समझाना है कि किस प्रकार से राष्ट्रपति के चुनाव के अंदर वोट डाले जाते हैं, तो उसके लिए आप क्लास के अंदर क्लास के बच्चों से वोट डलवाइए, क्लास के अंदर वोट बच्चों से सबसे पर्ची पर वोट डलवा के उसके बाद काउंटिंग करके और फिर उसका ऑफिशियल प्रेजेंटेशन देकर समझाइए, तो वो क्या होगा, ज़्यादा इफेक्टिव होता और एक तरह का नया प्रयोग हो गया, नया इनोवेशन ये हो गया। तो इस तरीके से दोस्तों हम इसको प्रमोट करते हैं उस, और उसके माध्यम से टीचर टीचिंग को इफेक्टिव बनाते हैं। नेक्स्ट है आपके पास सृजनात्मकता एवं बुद्धिमत्ता, क्रिएटिव एंड इंटेलिजेंस। तो ये तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी टीचर के लिए कि वो क्या हो, क्रिएटिव हो, रचनात्मक हो और उसकी इंटेलिजेंस काफ़ी अच्छी हो, अच्छे लेवल की हो, ताकि वो चीज़ों को क्रिएटिव तरीके से प्रेजेंट करे। फिर नेक्स्ट है आपका नेतृत्व गुण यानी कि लीडरशिप क्वालिटी। तो ये किसी भी टीचर के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है क्योंकि बिना लीडरशिप क्वालिटी के बच्चा जो है वो कभी भी क्लास को आप कंट्रोल करने में सक्षम नहीं होंगे, क्लास के ऊपर कमांड करने में सक्षम नहीं होंगे। उसके बाद आपका नॉलेज सब्जेक्ट का कितना अच्छा हो, कितना अच्छा आपका प्रेजेंटेशन हो, लेकिन आप कमांड नहीं कर पाते हैं, आपका अंदर अगर नेतृत्व की क्षमता नहीं है तो उस स्थिति में आप क्या करेंगे, बच्चों के ऊपर हो सकता है आप गुस्सा करें, फ्रस्ट्रेट हो जाएं, या हो सकता है मारपीट करने लगें, हो सकता है आप गाली गलौज भी करने लगें। तो इस तरीके से आप कुछ भी कर सकते हैं अगर आपके अंदर नेतृत्व क्षमता नहीं है। फिर नेक्स्ट है आपके पास विषय में रुचि यानी कि इंटरेस्ट इन सब्जेक्ट। तो ये सबसे ज़्यादा जरूरी है, अपने सब्जेक्ट के अंदर आपका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होना जरूरी है। नेक्स्ट है आपके पास शिक्षण सहायक सामग्री का प्रयोग। तो कब किस आपके टॉपिक के अंदर कौन से टीचिंग एड का प्रयोग करना है, किस मटेरियल का प्रयोग करना है, कौन से चार्ट, कौन से आपके स्टडी मटेरियल या किस प्रकार का कोई ग्लोब है या कोई अलग प्रकार की पीपीटी बना के प्रेजेंट करना है, ये सारे जितनी भी टीचिंग एड होते हैं इसके माध्यम से हम अपना डिसाइड करते हैं कि किस प्रकार से हम पढ़ा सकते हैं। तो ये टीचिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट है आपका मूल्यांकन की योग्यता। तो जो इसकी टीचर होता है उसके लिए इवेल्युएशन करने की जो क्षमता होती है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि जो इवेल्युएशन होता है वो किसके बेस पर होना चाहिए, वो एक उसमें ऑब्जेक्टिविटी होना बहुत ज़रूरी है, यानी कि आपका वस्तुनिष्ठता होना ज़रूरी है। जिसका मतलब होता है कि अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आप किसी और ने वो कॉपी चेक किया, उसने आपको उसने उसी बच्चे को दस में से जो है वो दस नौ मार्क्स दिए हैं, लेकिन आप उसको सिर्फ दो मार्क्स देते हैं, तो इसका मतलब आपकी टीचिंग जो इवेल्युएशन है उसमें ऑब्जेक्टिविटी की कमी है, है ना, यानी कि आप सही से इवेल्युएट नहीं करते हैं। तो इवेल्युएशन जो है वो किस प्रकार का होना चाहिए, वो वैलिड होना ज़रूरी है और उसमें आपको कई बातों का ध्यान रखना होता है। फॉर एग्जाम्पल बच्चे का जो करिकुलम करिकुलर के साथ साथ को करिकुलर में किस प्रकार से है, उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर टीचिंग टीचिंग कह रहा हूँ मैं, इवेल्युएशन करना होता है। तो ये कुछ बातें हैं। उसके बाद अगर हम पर्सनालिटी की बात करें टीचर की, तो फ्रेंड्स पर्सनालिटी में आता है सबसे पहले तो शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य। तो टीचर का जो शारीरिक स्वास्थ्य है और मानसिक स्वास्थ्य है वो बहुत अच्छा होना चाहिए। टीचर को जो है वो हमेशा चुस्त दुरुस्त और फुर्तीला और क्या कहते हैं एक जोश से भरा हुआ होना चाहिए, जुझारू होना चाहिए, ताकि वो हमेशा क्लास को जीवंत बना के रखे, एक्टिव बना के रखे, क्लास के अंदर वो हमेशा सक्रिय रहे। उसके अंदर एक एनर्जी होनी चाहिए, मेंटल स्थिति उसकी बिल्कुल ठीक होनी चाहिए, उसका जो दिमागी स्तर है वो एक उच्च स्तर पर होना चाहिए। फिर उसके बाद नेक्स्ट समायोजन की क्षमता यानी कि एबिलिटी ऑफ एडजस्टमेंट। तो जिस जगह पर वो टीचिंग के लिए जाता है वहाँ पर किस प्रकार का समाज होता है, कई तरह की परिस्थितियाँ होती हैं, उन सभी से समायोजन की जो क्षमता है वो टीचर के अंदर होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर कई तरह के जो नए समाज के अंदर वो जुड़ता है, वहाँ पर पेरेंट्स का भी प्रेशर होता है और साथ के साथ जो कई तरह के अन्य प्रकार के बच्चे होते हैं उनसे मिलने का मौका मिलता है। तो उस उन सब के बीच में एडजस्ट करना टीचर के लिए बहुत बड़ी बात होती है। और साथ के साथ अपनी जो एक सेल्फ आइडेंटिटी है उसको भी बना के रखना, ताकि वो वहाँ पर एक रिस्पेक्ट भी बनी रहे, एक जो टीचर की एक आइडेंटिटी है वो भी बनी रहे और समाज के साथ घुल घुलनशील भी रहे। तो वो सारी चीज़ें किस प्रकार से एक एडजस्टमेंट करना है वो आपका एबिलिटी के डिपेंड करेगा। फिर नेक्स्ट है आपके पास आकर्षक होना चाहिए। तो आकर्षक का इन द सेंस आप ऐसा नहीं है कि कोई बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो तो उसमें उसका मतलब ये होता है कि आपका जो व्यक्तित्व है वो आकर्षक होना चाहिए, जिसमें कि आपका आपका जो लुक है वो भी एक तरह से बहुत ज़्यादा मैटर करता है। वो एकदम एक टीचर को रिफ्लेक्ट करना होना वाला होना चाहिए। और उसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप बालों में जो है वो नारे क्या बोलते हैं, सरसों का तेल लगा के बाल चिपका के रखेंगे तो ही आपका व्यक्तित्व टीचर वाला माना जाएगा। उसमें आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम क्या करें, साफ़ सुथरा रहें, अच्छे से धुले हुए कपड़े हमेशा पहने, जो अपने आप को एक जेंटलमैन की तरह रखें, तो वो आपके आकर्षक व्यक्तित्व के लिए ज़रूरी है। फिर नेक्स्ट है आपके पास संयम और धैर्य। तो टीचर के अंदर परसिवरेंस और सेल्फ रिस्ट्रेंट, सेल्फ रिस्ट्रेंट सबसे बड़ा गुण है टीचर का। यानी कि अगर आपकी आलोचना भी होती है किसी स्टूडेंट के द्वारा या आपका किस प्रकार से जो है वो कई बार बच्चे जो हैं वो लड़ने को तैयार हो जाते हैं, एग्रेसिव होते हैं, उस स्थिति में आप किस प्रकार से धैर्य बना के रखते हैं, आपके अंदर कितना सेल्फ रिस्ट्रेंट है और आप परिस्थितियों से किस प्रकार से निपटते हैं, वो एक टीचर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी को कहते हैं संयम और धैर्य। नेक्स्ट है आपका खुला दिमाग, ओपन माइंडेड। तो टीचर का ओपन माइंडेड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ओपन माइंडेड का होने का मतलब ये नहीं कि वो बिल्कुल क्लास के अंदर सब कुछ अलाउड करता हो। ओपन माइंडेड होने का मतलब यहाँ पर कि वो सभी प्रकार की जो संकीर्ण विचारधाराएं हैं उनसे मुक्त हो। उसका जो है वो किसी भी पर्टिकुलर जाति, धर्म या किसी भी अन्य व्यक्ति से प्रति जो है वो पूर्वाग्रहों से ग्रसित ना हो, बल्कि एक ओपन जो विचारधारा है जो कि एक सर्वमान्य है उसको मानता हो, है ना, अपनी उसके कुछ पूर्वाग्रह उसके पीछे ना हो जिसके कारण से वो बच्चों को उसी प्रकार से सिखाए। तो ये आपका खुला दिमाग होने का मतलब है। साथ के साथ महिलाओं के प्रति उसका जो एटीट्यूड है या उसका बिहेवियर है वो भी एक पॉजिटिव होना चाहिए, यानी कि उसका बिहेवियर पॉजिटिव होने का मतलब उसका जो बिहेवियर है वो आधुनिक समाज के हिसाब से होना चाहिए। फिर नेक्स्ट है आपके पास मैत्रीपूर्ण यानी फ्रेंडली। तो टीचर का फ्रेंडली होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और फ्रेंडली का मतलब ये भी नहीं है कि आप बच्चे के कंधे में हाथ रख के चलेंगे, लेकिन आपका बच्चे का बच्चे को इस प्रकार लगना चाहिए कि आप जो है वो ऑलवेज उसके लिए रेडी हैं, तैयार हैं। इस प्रकार से इसको कहेंगे मैत्रीपूर्ण संबंध। फिर नेक्स्ट है आपके पास उद्यमी, यानी कि हार्ड वर्किंग। तो हार्ड वर्किंग तो एक टीचर को होना ही पड़ेगा, ताकि तब जाके वो मेहनत करेगा और तब जाके वो बच्चे को अच्छे नंबर दिला पाएगा या उसके, उसका सर्वांगीण विकास कर पाएगा, उसका जो है अच्छे से उसको स्टडी करवा पाएगा। फिर नेक्स्ट है आपका सहानुभूतिपूर्ण, तो सिंपैथेटिक, यानी कि बच्चे के प्रति आपका उसका सिंपैथेटिक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि वो बच्चे की जो प्रॉब्लम है उसको ऐसे समझे जैसे खुद की अपनी प्रॉब्लम है। और तब जाके जो है बच्चे को इस प्रकार लगना चाहिए कि वो है टीचर जो है वो हमेशा उसके लिए तैयार है और वो बिना किसी हिचक के उससे क्वेश्चंस पूछ सकता है या उससे हेल्प ले सकता है किसी भी चीज़ के लिए। तो उसी को कहते हैं सहानुभूतिपूर्ण। फिर नेक्स्ट है आपके पास आत्मज्ञान, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो इसमें तो ये होता है कि अपनी जो कमी है और उनकी योग्यताएं हैं, क्या मेरे अंदर कमी है, क्या मेरी योग्यताएं हैं, इन दोनों का ज्ञान टीचर को होना चाहिए और उसी के अकॉर्डिंग वो काम करे। फिर नेक्स्ट है आपके पास जीवन पर्यंत छात्र। तो एक टीचर हमेशा लाइफ लॉन्ग एक स्टूडेंट रहता है, यानी कि हमेशा वो स्टूडेंट ही रहता है अपने अंत समय तक। तो इसलिए उसको उसके अंदर क्या होना चाहिए, उसके अंदर होना चाहिए सीखने का गुण। हमेशा एक छात्र की तरह वो कुछ ना कुछ सीखने को जिज्ञासु रहना चाहिए। और क्योंकि वो जब जाके वो क्या होगा, जब वो लाइफ लॉन्ग एक स्टूडेंट रहेगा, जब जाके ही वो क्या करेगा, हमेशा उसका नॉलेज अपडेट होता रहेगा, वो अपने आप को लगातार आगे बढ़ता रहेगा। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें आगे क्या है। फिर अगर हम बात करें शिक्षक के कार्यों की, तो शिक्षक के कुछ कार्य भी होते हैं। शिक्षक का कार्य जो है मेनली तो बच्चे का सर्वांगीण विकास होता है, लेकिन मेनली वो इन इसके लिए कौन-कौन से कार्य करता है तो ये आप सब जानते हैं यार। छात्रों की जो उपस्थिति है उसका रिकॉर्ड रखने का काम टी, एक टीच, टीचर का होता है। उससे शिक्षण, शिक्षण और पाठ्य सहगामी जो कार्यक्रम है उनकी योजना बनाना, उनके लिए प्लानिंग करना। फिर उसके बाद विभिन्न शैक्षिक व सह शैक्षिक यानी कि करिकुलर और को करिकुलर जो कार्यक्रम होते हैं उनको संगठित करना, उनको ऑर्गेनाइज करना, ये सारे काम आपके स्कूल के अंदर होते हैं। फिर आपके व्यावसायिक कार्य यानी कि जो टीचर है वो एक प्रोफेशनली काम करे, बच्चों के साथ प्रोफेशनल होके काम करे। जैसे कि ये एक प्रोफेशन, जैसे अदर प्रोफेशंस होते हैं उसमें व्यक्ति जो है वो प्रोफेशनली काम करता है, उसी प्रकार टीचिंग भी एक प्रोफेशन है और उसमें भी उसको उसी प्रकार से काम करना है डेडिकेट होकर, यानी कि उसको इस प्रकार से नहीं लेना है कि जैसे बिल्कुल कुछ है ही नहीं। नेक्स्ट है आपके पास छात्रों की निगरानी एवं मार्गदर्शन। तो लगातार जो आपका छात्रों को जो गाइडेंस और काउंसलिंग का काम जो है वो टीचर का काम है, वो लगातार बच्चों के ऊपर निगरानी रखते हैं और साथ के साथ उनको उचित मार्गदर्शन, उचित जो काउंसलिंग है उसको देने का काम करते हैं। जैसे कि उसमें आपके करियर संबंधी जो निर्देश होते हैं वो भी प्रमुख होते हैं, खासकर जो अलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चे होते हैं उनके लिए, क्योंकि वहाँ पर जो है बच्चे को खुद समझ में नहीं होता है कि भाई मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो हमें सबसे पहले बच्चे के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग उसको काउंसलिंग या उसको गाइडेंस देनी चाहिए। ऐसा नहीं कि अपने अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग उसको बताना है कि तू ये कर ले, तू इंजीनियरिंग कर ले, बच्चे के इंटरेस्ट का पता करके उसके अकॉर्डिंग उसको गाइडेंस करना है। नेक्स्ट, छात्रों की उपलब्धियों का मूल्यांकन, तो ये achievement of evaluation of achievement, तो ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अंदर बच्चे की जो आपका शैक्षिक और सह शैक्षिक दोनों प्रकार की गतिविधियों का मूल्यांकन होगा। फिर नेक्स्ट है आपका रिकॉर्ड तैयार करना। बच्चे का जितना भी रिकॉर्ड है वो सारा का सारा तैयार करना होता है और उसको आप जानते हैं क्या बोलते हैं, पोर्टफोलियो कहते हैं। फिर नेक्स्ट है आपके पास सूचना देना, बच्चे के बारे में जितनी भी सूचना है वो प्रिंसिपल को या आप प्रिंसिपल को देना, अभिभावकों तक पहुंचाना, ये सारे काम होते हैं। फिर जन समुदाय के साथ संबंध बनाना, तो जिस समुदाय में जो, क्योंकि वहाँ पर जितने भी बच्चे होंगे उनके पेरेंट्स के साथ, उनके समुदाय के साथ सीधे सीधे आपका जो रिलेशन बन जाएगा, इसीलिए उन सब के साथ किस प्रकार के संबंध आप बना कर रखते हैं वो भी एक टीचर का काम होता है। तो इस प्रकार से ये प्रमुख कुछ काम थे टीचर के। तो दोस्तों आज के लेक्चर में इतना ही काफ़ी है। कल हम बात करेंगे अब इसमें इसी चैप्टर के अंदर शिक्षण जो विधियां हैं अलग-अलग वो कौन-कौन सी होती हैं और शिक्षण की जो कौशल हैं वो क्या-क्या होते हैं, उनकी हम बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। ओके, तो चलिए तब तक के लिए इतना काफ़ी है। Thank you so much, have a good day.